नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं हिंदी का पाठ आठ, जिसका नाम क्या है बच्चों? पूर्ण विश्राम, मतलब क्या? कंप्लीट रेस्ट। तो यहाँ पर एक हास्य व्यंग्य कहानी दी गई है, जिसको लिखा है सत्यकाम विद्यालंकार जी ने। इनका जन्म हुआ था 1935 लाहौर, अविभाजित भारत में, यानी कि तब ये भारत का ही हिस्सा था, विभाजन इसका नहीं हुआ था। ठीक है, यहाँ पर इनका जन्म हुआ था और इनका परिचय देख लेते हैं तो आप सफल संपादक, लेखक और कवि हैं, यानी कि एक बहुत ही अच्छे सफल संपादक हैं और लेखक भी हैं और कवि भी हैं, कविताएँ भी लिखते हैं, कहानियाँ भी लिखते हैं। सरल सुबोध भाषा और रोचक बोधगम्य शैली आपके लेखन की विशेषताएं, यानी कि जो इनकी लेखनी होती है, मतलब इनकी जो कहानियाँ होती हैं, कविताएं होती हैं, वो बड़ी सरल होती हैं। और आपने लेखन व्यवहारिक है, आपने व्यक्तित्व और चरित्र निर्माण पर अधिक बल दिया है, यानी कि इन्होंने कैरेक्टर निर्माण और व्यक्तित्व मतलब क्या होता है बच्चों, आपकी लाइफ से रिलेटेड, पर्सनल लाइफ से रिलेटेड वो हो गया व्यक्तित्व। ठीक है, तो इन्होंने इस पर ज़्यादा बल दिया है, जोर दिया है। प्रमुख कृतियाँ इनकी देख लेते हैं तो क्या है, स्वतंत्रता पूर्व चरित्र निर्माण, मानसिक शक्ति के चमत्कार, सफल जीवन, ये सब इनके लेख संग्रह हैं। और वीर सावरकर, वीर शिवाजी, सरदार पटेल, महात्मा गांधी, ये क्या इनके जीवन चरित्र हैं। ठीक है, अभी गद्य संबंधी देख लेते हैं स्टूडेंट। तो यहाँ पे क्या है देखो, प्रस्तुत हास्य व्यंग्य कहानी के माध्यम से कहानीकार ने यह समझाने का प्रयास किया है कि जीवन की आपाधापी में विश्राम के पल मुश्किल से ही मिलते हैं ना। जीवन की जो आपाधापी होती है, कभी ये काम कभी वो काम, तो इस इन कारणों से क्या होता है, आराम का जो समय है ना वो बड़ा ही मुश्किल से मिलता है, कभी विश्राम करने का मौका। और जब कभी ऐसे अवसर आते भी हैं, यानी कि समझिए आपको टाइम मिल गया, चलो विश्राम कर लेते, आराम कर लेते, लेकिन घरेलू उलझनों के कारण हम उन पलों का आनंद उठा ही नहीं पाते। यानी उस टाइम पे भी हमारे मन में वही सारी चीज़ें जो हमारी उलझने हैं, घरेलू उलझने, घरेलू कामकाज, वो सारी चीज़ें हमारे दिमाग में चलती ही रहती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो पार्ट है इसमें यही सारी चीज़ें दी गई है। एक बार हम पढ़ते हैं और फिर हम समझने का प्रयास करेंगे। देखो ये बड़ा ही अच्छा पार्ट है, आप इसको समझो, आपको अच्छा लगेगा, एकदम ध्यान दे करके पढ़ना। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। तो क्या दिया गया है इसमें, फर्स्ट पैराग्राफ देखना कि डॉक्टर ने बांह पर कपड़ा लपेटा और रबड़ की थैली से हवा फूंककर नाड़ी की गति देख कर देख देखी, फिर बोला कुछ सीरियस नहीं है, दफ्तर से छुट्टी लेकर बाहर हो आइए, विश्राम आपको पूर्ण निरोग कर देगा, लेकिन विश्राम भी पूर्ण होना चाहिए। तो पत्नी बड़ी प्रसन्न हुई। क्या होता है देखो, ये एक आदमी है जो डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर क्या करता है, उनके बाँह पर कप, काला कपड़े जैसा लपेटता है। जैसे आपने देखी होगी कि डॉक्टर के यहाँ पे जब वो ब्लड प्रेशर चेक करते हैं तो वो क्या करते हैं, काला कपड़ा यहाँ पे लगाते हैं, फिर एक रबर जैसा इतना गोला सा रहता है, उससे हवा भरते हैं, है ना, ऐसे करके भरते हैं ना। तो इसी तरीके से इनके साथ भी हुआ, डॉक्टर ने ऐसा किया और फिर नाड़ी देख करके क्या बोला कि कुछ सीरियस नहीं है, आप क्या करो कि छुट्टी से दफ्तर से थोड़ी छुट्टी ले लो और थोड़ा बाहर हो आओ, आप पूरी तरह से अच्छे हो जाओगे। डॉक्टर ने इनको ये बात बोली।
ठीक है। और फिर डॉक्टर ने साथ ही साथ ये भी कहा कि जो विश्राम है ना वो कैसा होना चाहिए, पूर्ण होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप विश्राम करने गए और फिर काम करने लगे, ऐसा नहीं, आपका विश्राम एकदम पूर्ण होना चाहिए। और इसके बाद जो पत्नी थी, जब पत्नी ने ये सुना तो बड़ी ही खुश हुई, क्योंकि अब उसको घूमने का मौका मिलने वाला था, क्योंकि जब पतिदेव जाएंगे तो पत्नी भी पीछे पीछे जाएंगी, है ना। तो ये पत्नी जी बड़ी खुश हुई। घर जाकर श्रीमती जी से कह दिया, यानी कि लेखक यहाँ पे लिख रहे हैं कि घर जाकर के उन्होंने श्रीमती जी से कहा, क्या कहा कि जूही जुहू की तैयारी कर लो, हम दो दिन पूर्ण विश्राम करेंगे। क्या कहती हैं, क्या कहा उन्होंने श्रीमती जी से, यानी कि अपनी पत्नी से, कि तुम जुहू की तैयारी कर लो, हम लोग दो दिन तक पूरा पूर्ण विश्राम करेंगे, यानी कुछ भी काम नहीं करेंगे, बस हम विश्राम ही करेंगे, ठीक है। एक दिन बाद पूर्णिमा भी थी और उसकी एक ही दिन बाद क्या थी, पूर्णिमा थी, यानी कि कंप्लीट मून, ठीक है। चांदनी रात का मज़ा जुहू पर ही है, और जो चांदनी रात है, जब चांदनी रात हो, चंदा मामा हो, तभी जुहू पर ही उसका मज़ा है। एक दिन पहले आधी रात से ही उन्होंने तैयारी शुरू कर दी, और उन्होंने एक दिन पहले आधी रात से ही तैयारी शुरू कर दी, क्या ले जाना है, क्या नहीं लेकर के जाना है। दो बजे का अलार्म बेल लग गया और उन्होंने क्या किया, दो बजे का अलार्म बेल भी लगा लिया। स्वयं वह दो से पहले ही उठ बैठी और कुछ नोट करने लगी। और जो श्रीमती जी थी, दो बजे का अलार्म तो उन्होंने लगाया था, लेकिन वो दो बजे से पहले ही उठ बैठी और कुछ नोट करने लगी, ठीक है। आगे देखो, श्रीमती जी ने इन सब कामों की सूची बनाकर मेरे हाथ में दी, यानी कि लेखक यहाँ पे लिख रहे हैं कि जो श्रीमती जी थी उन्होंने क्या किया, आ, सारे सूची बना दिए उन्होंने कि क्या क्या काम करने हैं कल सुबह उठ के, और अपने पतिदेव को दे दिया। गैरेज में पहुंचकर श्रीमती जी ने मोटर में हवा भरने की पिचकारी, ट्यूब वॉल, रबर सॉल्यूशन, एक गैलन इंजन ऑयल आदि आदि चीज़ें और भी लिखी थी, यानी कि इनकी श्रीमती जी ने ये सारी चीज़ें लिखी थी। फिर दिन भर दौड़ धूप करके, लेखक जी बोल रहे हैं कि मैंने दिन भर दौड़ धूप किया और दौड़ धूप करके पाए धुनी से किसको ले आया, तो मिस्त्री को ले आया, ठीक है। और सुबह से शाम हो गई और शाम तक चार में से दो खिड़कियों की चटकनियाँ भी नहीं कसी गई। चटकनियाँ मतलब क्या होता है बच्चों, जैसे कुंडी होती है ना, इन लोगों को बाहर जाना है तो घर घर को अच्छे से बंद करके जाएंगे, यानी कुंडी तो अच्छी होनी चाहिए, नहीं तो ये लोग गए उधर टेंशन में रहेंगे कि घर का क्या हो रहा होगा, क्या हो रहा होगा, है ना, फिर तो ये विश्राम कर ही नहीं पाएंगे। तो इसके लिए सब कुछ एकदम अच्छे से करके वो लोग जाना चाहते थे, तो इसीलिए मिस्त्री को लेकर के आए थे। लेकिन शाम हो गई और चार में से दो सिटकनियाँ, वो जो चटकनियाँ थी वो भी नहीं कसी गई। मोटर के लिए ज़रूरी सामान लाते लाते रात तक दिल की धड़कन दुगुनी हो गई थी। और मोटर के लिए यानी कार के लिए ज़रूरी जो सामान थे वो लाते लाते लेखक जो थे उनके दल, दिल की धड़कन क्या हो गई थी, दुगुनी हो गई थी, मतलब पहले से भी ज़्यादा तेज़ हो गई थी।
ब्लड प्रेशर इनका और भी हाई हो गया था, ठीक है। रात को सोने लगे तो श्रीमती ने, श्रीमती जी ने आश्वासन देते हुए कहा, कल जुहू पर दिन भर विश्राम ले, विश्राम लेंगे तो थकावट दूर हो जाएगी। अभी जब सोने लगे तो श्रीमती जी कहती हैं, क्योंकि आज तो बेचारे तैयारियों में ही लगे रहे और तैयारी कर करके कर करके बहुत ज़्यादा थक गए हैं, तो श्रीमती जी कहती हैं कि कोई बात नहीं, कल जुहू पर हम चलेंगे तो एकदम पूर्ण विश्राम करेंगे और इससे क्या होगा, जो हमारी थकावट है वो दूर हो जाएगी। श्रीमती जी ने अपने कर कमलों से घड़ी की घुंडी घुमाकर अलार्म लगा दिया और खुद बाहर जाकर मोटर पर मुआयना करके यह तसल्ली कर ली कि सूची में लिखा सब सामान आ गया या नहीं। सुबह सुबह पाँच बजते ही अलार्म ने शोर मचाया। देखो क्या होता है, जो श्रीमती जी थी उन्होंने अपने कर कमलों से यानी कि अपने हाथों से जो अलार्म घड़ी थी उसकी ये घुमाई, घुमा करके लगाते हैं ना, घुंडी को घुमा करके अलार्म लगाते हैं, तो पाँच बजे का उन्होंने सुबह का अलार्म लगा दिया और फिर वो कहाँ पे गई, मोटर के पास गई और जा कर के मोटर का पूरा मुआयना करने लगी कि जो कुछ भी लिस्ट में था वो सारी चीज़ें इसमें आ गई हैं कि नहीं, कोई सामान बाकी तो नहीं है। इस तरीके से जा कर के वो देखने लगी और सुबह पाँच बजते ही क्या होता है कि अलार्म जो है वो अपना शोर मचाने लगता है, यानी कि वो बजने लगता है। रोशनी होते ना होते जुहू की तैयारी चरम सीमा पर पहुँच गई, यानी कि रोशनी होते होते, जैसे अभी रोशनी नहीं हुई थी पर धीरे धीरे करके जैसे रोशनी, क्योंकि ये लोग तो पाँच बजे उठ चुके थे ना, अभी धीरे धीरे तैयारियों में जुड़े हुए थे, जुटे हुए थे, तो रोशनी होते ना होते जुहू की तैयारी चरम सीमा यानी एकदम लास्ट तक पहुँच गई, अभी निकलने वाले थे। अभी देखो क्या होता है, स्टोव को आ, स्टोव को भी आज ही धोखा देना था। अब देखो इनकी जो स्टोव थी, स्टोव ठीक है, उसको भी आज ही धोखा देना था, यानी कि वो इस टाइम पे ख़राब हो गई थी। वह हर मिनट बुझने लगा और वो हर मिनट पे क्या हो रहा था, बुझ रहा था। आधा घंटा उसमें तेल भरने धोकनी करने में चला गया और आधा घंटा उसमें तेल भरने और धौकनी करने, यानी कि जो स्टोव होता है आपने देखा होगा उसमें ऐसे करके हवा भरा जाता है, ठीक है, तो धौकनी भरने में आधा समय चला गया। फिर आखिर चाय का प्रोग्राम स्थगित कर दिया, यानी इन लोगों का मूड था कि चाय पी कर के जाएँगे, लेकिन क्या करें, स्टोव ही नहीं चल रहा था, तो इसके लिए चाय का प्रोग्राम कर दिया इन्होंने कैंसिल। और हम दत्त चित्त होकर तैयारी में जुट गए, यानी कि दत्त चित्त मतलब एक चित्त होकर के, पहले तो इनका मन कहाँ पे अटका हुआ था, चाय में, कि हम चाय पी लेंगे तब जाएँगे, और तैयारी भी किए जा रहे थे, चाय की भी टेंशन थी, लेकिन जब स्टोव ही नहीं चला तो चाय का सपना जो था वो तोड़ छोड़ दिया इन्होंने और एकदम एकाग्रचित होकर के तैयारी में जुट गए। वाटरलू जाने से पहले नेपोलियन ने भी ऐसी तैयारी न की होगी। फिर यहाँ पे लेखक जो हैं वो नेपोलियन का एग्जाम्पल देते हुए कहते हैं कि जो नेपोलियन था उसको वाटरलू जाना था, युद्ध लड़ने के लिए जाना था, लेकिन फिर भी उसने ऐसी तैयारी नहीं की होगी जितनी हम लोग यहाँ पे कर रहे थे।
फिर आगे कहते हैं कि ऐसी महत योजनाओं के संपन्न करने में हम पति पत्नी परस्पर सहयोग भावना से काम करने पर विश्वास रखते हैं। यानी कि जब भी ऐसी कोई योजना आती है तभी हम लोग क्या करते हैं, एक दूसरे का सहयोग करते हैं और इसी पर विश्वास रखते हैं। ठीक है, हम, हम एक दूसरे के काम में हाथ बटाते हैं। सहयोग भावना हमारे जीवन का मूल मंत्र है। और फिर यहाँ पे क्या कहते हैं कि ये जो सहयोग भावना है, एक दूसरे का सहयोग करना, ये हमारे जीवन का क्या है, मूल मंत्र है। ठीक है, सहयोग, मन, वचन, कर्म, इन तीनों से होता है। और जो सहयोग है ये मन, वचन, कर्म, इन तीनों से होता है। जीवन का यह मूल, मूल मंत्र मुझे भूला नहीं था। लेखक जी यहाँ पे बोल रहे हैं कि ये जो जीवन का मूल मंत्र है इसको मैं कभी भी भूला नहीं था। श्रीमती जी मुझे मेरे कामों के याद दिलाने लगी और मैं उनके उपकार के बदले उनकी चिंताओं में हाथ बटाने लगा। यानी कि ये जो लेखक है वो भूले नहीं थे कि उनको क्या करना चाहिए, उनको उनकी मदद करनी चाहिए, ये भूले नहीं थे। लेकिन फिर भी जो श्रीमती जी थी, यानी कि जो उनकी पत्नी थी, वो उनको, अ, उनके कामों की बार बार याद दिलाने लगी। ठीक है, मैंने याद दिलाया, फिर ये जो लेखक है उन्होंने याद दिलाया कि पूड़ियों के साथ मिर्ची का अचार जरूर रख लेना। क्या याद दिलाते हैं कि पूड़ियाँ जो हम लोग खाने वाले, हम लेकर के जाने वाले, उसके साथ तो मिर्ची का अचार जरूर से रख लेना। श्रीमती जी बोली, अचार तो रख लूँगी, पर तुम भी समाचार पत्र रखना न भूल जाना, मैंने अभी पढ़ा नहीं है। ठीक है, ये उनको याद दिला रहे, ये उनको दिला, दिला रही है। ये क्या कहती हैं कि मिर्ची का अचार तो मैं रख लूँगी, ठीक है, लेकिन तुम भी भूलना मत, समाचार, समाचार पत्र ले जाना, क्योंकि मैंने अभी तक उसको पढ़ा नहीं है। मैं बोला वह तो मैं रख, रख लूँगा ही, लेकिन तुम वह गुलबंद ना भूल जाना जो हम पिछले साल कश्मीर से लाए थे, जुहू पर बड़ी सर्द हवा चलती है। अभी ये याद दिला रहे हैं, ठीक है मैं रख लूँगा, अखबार रख लूँगा, तुम चिंता मत करो, लेकिन तुम वो गुलबंद ना भूल जाना जो हम लोग पिछले साल, अ, कहाँ से लाए थे, कश्मीर से लाए थे, क्योंकि जुहू पर बड़ी सर्दी होती है। ठीक है, गुलबंद यानी क्या होता है बच्चों, मफलर होता है ना, इसे कान में लगाया जाता है ठंडी के सीजन में। तो ये कहते हैं ठीक है, मैं, मुझे तो याद रहेगा, मैं रख लूँगा, लेकिन तुम भी वो गुलबंद भूलना मत, क्योंकि जुहू पर बड़ी ही सर्दी होती है, सर्द हवा चलती है। फिर आगे कहती हैं कि, अ, जो श्रीमती जी हैं वो कहती है गुलबंद तो रख लूँगी, लेकिन तुम कहीं बेंदिंग सूट रखना ना भूल जाना, नहीं तो नहाना धरा रह जाएगा। अभी इन्होंने भी याद दिलाया, ठीक है ठीक है मैं गुलबंद तो रख लूँगी, लेकिन तुम बेंदिंग सूट यानी कि जो बाथिंग सूट है, नहाने वाला जो सूट है, उसको रखना बिल्कुल भी मत भूलना, नहीं तो फिर नहाना धरा का धरा रह जाएगा। यानी हम जाएंगे जिस चीज़ के लिए वो तो एंजॉय कर ही नहीं पाएंगे, नहाने जाएंगे उसमें नहा ही नहीं पाएंगे क्योंकि बेंदिंग सूट ही नहीं होगा हमारे पास। ठीक है, तो ये एक दूसरे को याद दिला रहे हैं उनके कामों की। और तुम कहीं रबर कैप भूल गई हो, भूल गई तो गजब हो जाएगा। फिर यहाँ पे लेखक जी बोल रहे हैं कि अरे तुम कहीं अगर रबर कैप भूल गई तब तो गजब ही हो जाएगा, इसको बिल्कुल भी मत भूलना। वह तो रख लूँगी, लेकिन कुछ नोट पेपर लिफाफे भी रख लेना। फिर ये मा-, जो श्रीमती जी है वो कहती हैं ठीक है ठीक है मैं रख लूँगी, लेकिन तुम क्या नहीं भूलना, नोट पेपर लिफाफे भी रख लेना, इसको लिखना बिल्कुल भी नहीं भूलना। और देखो राइटिंग पैड भी ना भूलना, क्योंकि हमें कुछ लिखना रहा तो राइटिंग पैड रहेगा तो हम उस पर लिखेंगे।
तो देखो जो लेखक है वो कहते हैं राइटिंग पैड क्या होगी, ठीक है, क्या करोगी राइटिंग पैड का। तो ये जो श्रीमती जी है वो कहती हैं कि कई दिनों, कई दिन से माँ की चिट्ठी आई पड़ी है, जुहू पर खाली बैठे जवाब भी दे दूंगी, ये तो वक्त भी नहीं मिलता। क्या कहती है ये देखो, ये लोग विश्राम करने जा रहे हैं लेकिन पूरा घर का काम वो जुहू पर ही लेकर के जा रहे हैं। क्या बोला इन्होंने कि राइटिंग पैड क्यों, जो लेखक जी है उन्होंने पूछा कि राइटिंग पैड तुम क्या करोगी, तो उन्होंने क्या कहा कि माँ की चिट्ठियाँ बड़े दिनों से आई पड़ी हुई हैं, वहाँ पर जुहू पर खाली बैठी रहूँगी तो मैं क्या करूँगी, उसका जवाब ही लिख लूँगी, है ना, उन चिट्ठी, उन चिट्ठियों का जवाब लिख लूँगी, यूँ तो मुझे वक्त मिलता ही नहीं है तो वहाँ पे मैं खाली बैठी रहूँगी तो ऐसा कर लूँगी। और ज़रा वे चिट्ठियाँ भी रख लेना जिनके जवाब देने हैं, चिट्ठियाँ ही रह गई तो जवाब किसके दोगे। फिर क्या कहती हैं कि और वो जो चिट्ठियाँ हैं, चिट्ठियाँ जो माँ के यहाँ से आई है उसको भी रख लेना, क्योंकि अगर चिट्ठियाँ ही भूल गए तो फिर जवाब किसका देंगे। अभी देखो आगे क्या होता है। और सुनो ध्यान से, बिजली के बिल और बीमा के नोटिस आ पड़े हैं, उनका भी भुगतान करना है, उन्हें भी डाल लेना। देखो देखो ये अभी घर का पूरा घर ही उठा करके लेके जाने वाले लगता है ऐसे। क्या कहते हैं, और सुनो और सुनो क्या क्या लेना है, बिजली का बिल लेना है, बीमा का जो नोटिस आया है वो भी लेना है, क्योंकि उनके हमको भुगतान करने हैं, उन्हें भी डाल लेना। उस दिन तुम धूप का चश्मा भूल गए तो सर का दर्द चढ़ गया, इसलिए कहती हूँ छतरी भी रख लेना। अभी श्रीमती जी कहती हैं कि अरे उस दिन तुम धूप का जो चश्मा था उसको भूल गए थे ना, तो तुम्हारा सिर पूरा चढ़ गया था, तुम्हारा सिर पूरा दर्द कर रहा था, इसीलिए इसलिए भूलना भी बिल्कुल भी मत, तुम छतरी भी रख लेना ध्यान से। अच्छा बाबा रख लूँगा। और देखा धूप से बचने की क्रीम भी रख लेना, शाम तक छाले न पड़ जाएं, वहाँ बहुत करारी धूप होती है, धूप पड़ती है। फिर ये लेखक जी कहते हैं कि ठीक है ठीक है रख लूँगा, लेकिन सुनो ध्यान से, जो धूप से बचने की क्रीम है, सनस्क्रीन जो क्रीम है उसको भी रख लेना, कहीं शाम तक हमको छाले ना पड़ जाए, क्योंकि वहाँ पे बड़ी ही कड़ाके की धूप होती है। तो श्रीमती जी क्या कहती हैं कि श्रीमती जी कहती हैं, कहती तो जा रही थी कि रख लूँगी रख लूँगी, लेकिन ढूंढ रही थी नेल कटर। यानी कि श्रीमती जी कह तो रही थी कि हाँ हाँ रख लूँगी रख लूँगी, लेकिन वो एक्चुअली में ढूंढ क्या रही थी, नेल कटर ढूंढ रही थी। कैंची ब्रश और सब तो मिल गया था, लेकिन नेल कटर नहीं मिल रहा था, इसलिए बहुत घबराई हुई थी। यानी कि इनको कैंची भी मिल गया था, ब्रश भी मिल गया था, सब कुछ मिल गया था, लेकिन नेल कटर ही नहीं मिल रहा था, जिसके कारण ये बहुत ही ज़्यादा घबराई हुई थी। मैंने कहा जाने दो नेल कटर, बाकी सब चीज़ें रख लो। फिर लेखक जी ने बोला कि ठीक है नेल कटर नहीं मिल रही है तो जाने दो ना, और जो सारी चीज़ें मिल रही हैं उसको तो रख लो। इधर मैं अपने लिए नया अखबार और कुछ ऐसी किताबें थैले में भर रहा था जो बहुत दिनों से समालोचना के लिए आई थी, और सोचता था कि फुर्सत से समालोचना कर दूंगा। यहाँ पे लेखक जी कह रहे हैं कि इधर मैं क्या कर रहा था, और नया अखबार और कुछ ऐसी किताबें मैं थैले में भर रहा था जो बहुत दिनों से समालोचना के लिए आई थी। समालोचना मतलब क्या, जैसे उसमें क्या अच्छा है क्या बुरा है, इसके लिए।
तो आई थी, उसको वो भर रहे थे और सोच रहे थे कि वो किस लिए भर रहे थे, वो क्या सोचते थे कि वहाँ पे खाली बैठो, बैठा रहूँगा तो वही मैं अपना जो सम आलोचना है वही कर दूँगा, ठीक है। आखिर तीन किताबें थैले में झोंक ली और आखिर इन्होंने तीन किताबें तो थैले में डाल ही ली। कई दिनों से कविता करने की भी धुन सवार हुई थी और लेखक जी कह रहे हैं कि कई दिनों से मैं कविता करना भी चाहता था। उनकी कई कतरनें इधर उधर बिखरी पड़ी थी, उन्हें भी जमा किया, सोचा काव्य प्रेरणा के लिए जुहू से अच्छी जगह कौन सी मिलेगी। लेखक जी देखो क्या कहते हैं कि मुझे कविता का धुन सवार था कई दिनों से, तो जो छोटी छोटी पर्चियाँ थी जिसपे मैंने आधा अधूरा कविताएँ मतलब एक दो लाइन किसी पर्ची पे लिख करके रखी थी, वो सारी इकट्ठी कर ली और मैंने क्या सोचा कि जुहू से अच्छा काव्य रचना के लिए जुहू से अच्छी जगह और क्या हो सकती है, ठीक है। अभी आगे देखना, यहाँ तक समझ में आए? ये लोग अभी तैयारी में जुटे हुए, सारा सामान अंदर डाले जा रहे, डाले जा रहे। फिर क्या होता है देखो, आखिर अटैची, कई थैले, कई झोले भरकर हम जुहू पहुंचे। और आखिर वो समय आया कि जब ये लोग जूही जुहू पहुंचे। क्या क्या लेकर के पहुंचे? कई सारी अटैचियाँ हैं, कई सारे थैले हैं और कई झोले भर करके पहुंच गए ये जुहू। पाँच सात मिनट तो स्वप्न लोक में ही विचरते रहे और पाँच सात मिनट तो ये वैसे ही विचरते ही रहे स्वप्न लोक में, जैसे सपना देख रहे हो। हम समुद्र में नहाने को चल पड़े। समुद्र तट पर और लोग भी नहा रहे थे। एक ऊंची लहर ने आकर हम दोनों को ढक लिया। यहाँ पे लेखक जी क्या कहते हैं कि हम क्या कर रहे थे, समुद्र में नहाने के लिए चल पड़े और समुद्र तट पर और लोग भी नहा रहे थे। फिर एक ऊंची सी लहर आई, क्योंकि समुद्र के पास कितनी ऊंची ऊंची लहरें आती है, तो ऐसे करके लहर आई और उसने क्या किया, हम दोनों जन को ढक लिया, यानी कि पति और पत्नी दोनों जन को ढक लिया। लहर की उस थपेड़े से, अभी देखो क्या होगा, लहर के उस थपेड़े से न जाने श्रीमती जी के मस्तिष्क में क्या नई स्फूर्ति आ गई कि उन्होंने मुझसे पूछा, क्या कहती हैं, तुम्हें याद है बरामदे की खिड़की को तुमने अंदर से बंद कर दिया था या नहीं? अभी देखो जब वो लहर आई ना तो न जाने क्या हुआ श्रीमती जी के मस्तिष्क पे कि वो अचानक से पूछने लगी कि क्या तुमने वो जो खिड़की, बरामदे की खिड़की को तुमने अंदर से बंद कर दिया था या नहीं? वो अपने पति से पूछ रही हैं। तो पति देव क्या कहते हैं, मैं कह उठा मुझे तो याद ही नहीं पड़ता। ये कहते हैं कि अरे मुझे तो याद ही नहीं पड़ता, अगर वो बंद नहीं हुई और खुली रह गई तो क्या होगा? कहते कहते श्रीमती जी के चेहरे का रंग पीला पड़ गया। अभी जो श्रीमती जी हैं वो तो एकदम टेंशन में आ गई कि अरे अगर वो दरवाज़ा खुला रह गया होगा तो क्या होगा, अगर वो बंद नहीं किया होगा हमने तो क्या होगा। ऐसे कहते कहते उनका मुंह पूरा पीला पीला हो गया। पीला पीला हो जाना मतलब थोड़ा टेंशन में आ गई। मैंने कहा चलो छोड़ो अब इन चिंताओं को, जो होना है जो होना होगा हो जाएगा। मेरी बात से उनकी आंखों में आंसुओं का समुद्र ही बह पड़ा। उनके कांपते होठ पर यही शब्द थे, अब क्या होगा। यानी लेखक जी कहते हैं कि जाने दो, जो होना होगा वो होगा, चलो अभी ये सारी चिंताएं छोड़ो, हम लोग एंजॉय करने आए तो एंजॉय करेंगे। लेकिन जब ऐसा उन्होंने बोला तो उनकी बातों के कारण, मतलब जब वो ऐसा बोल रहे थे तो जो देवी जी थी, श्रीमती जी, उनके आंखों से आंसुओं की धार बह निकली और उनके जो कांपते हुए होठ थे वो बड़ी टेंशन में आ गई, एकदम चिंता में आ गई, आंसू बहाने लगी, होठ भी कांपने लगे और कांपते हुए होठों से कहती है अरे अब क्या होगा, ठीक है, ऐसे करके बोल रही हैं।
फिर क्या कहती हैं, देखो, और अगर खिड़कियाँ खुली रह गई होंगी तो घर का क्या होगा? और फिर बोल रही हैं कि और अगर खिड़कियाँ खुली रह गई होंगी तो घर का क्या होगा, ऐसे करके पूरा वो सोचे जा रही हैं। यह सोच उनकी अधीरता और भी ज़्यादा होती जा रही थी, यानी ये सारी चीज़ें वो सोच सोच के और भी ज़्यादा अधीर होती जा रही थी, ठीक है। फिर क्या होता है, देखो, और यहाँ पे जिस धड़कन का इलाज करने को जुहू पर आया था वह दस गुना बढ़ गई थी, यानी वो किस लिए आए थे जुहू पर, ताकि उनकी जो धड़कन है वो थोड़ी सही हो जाए। डॉक्टर ने बोला था कंप्लीट रेस्ट करने को, लेकिन वो तो और भी तेज हो गई, यानी अच्छा होने के बजाय और ख़राब हो गया। मैंने तेज़ी से मोटर चलाई और फिर ये लोगों ने क्या किया, मोटर में बैठे, कार में बैठे और इन्होंने ज़ोर से कार चलाई। मोटर का इंजन धक धक कर रहा था, लेकिन मेरा दिल उससे भी ज़्यादा तेज़ रफ्तार से धड़क रहा था। लेखक जी बोल रहे हैं कि जो मोटर थी उसका इंजन तो धक धक कर रहा था, लेकिन जो मेरे दिल की धड़कन थी वो उससे भी तेज़ धड़क रही थी। जिस रफ्तार से हम गए थे दूनी रफ्तार से वापस आए, यानी जिस रफ्तार से हम लोग जुहू बीच पर घूमने के लिए गए थे उससे दुगुनी रफ्तार से हम लोग यहाँ पे वापस आ गए। अंदर आकर देखा कि खिड़की की चटकनी बस्तू बदस्तूर लगी थी, सब ठीक ठाक था। अब देखो क्या हुआ, जब ये लोग वापस आते हैं तो क्या देखते हैं कि जो सुटकिनी थी वो तो एकदम अच्छे से लगी हुई थी, कुछ भी आ, खुला उला नहीं था, सब कुछ एकदम ठीक ठाक था। मैंने ही वह लगाई थी, लेकिन लगाकर भूल गया था कि लगाई या नहीं, और इसका नतीजा यह हुआ कि पहले तो मेरे दिल की धड़कन बढ़ी थी, अब श्रीमती जी के दिल की धड़कन भी बढ़ गई। देखो क्या हुआ, इन्होंने ही लगाई थी, लेखक ने ही लगाई थी वो सिटकनी, लेकिन पता नहीं कैसे ये भूल गए लगा करके। तो पहले तो बस इनकी ही दिल की धड़कन तेज हो रही थी, लेकिन अब क्या हुआ, ये विश्राम करने के लिए जुहू बीच पे गए तो वहाँ से आने के बाद क्या हुआ कि ये जो श्रीमती जी थी इनको तो दिल की बीमारी पहले से ही थी, तो अभी इनको भी हो गई, इनकी भी धड़कन तेज हो गई। मुझे याद आ रहे थे पूर्ण विश्राम और पूर्ण निरोग, साथ ही यह विश्वास भी पक्का हो गया था कि जिस शब्द के साथ पूर्ण लग जाता है वो पूर्ण भयावह हो जाता है। और फिर यहाँ पे लेखक जी क्या कहते हैं कि मुझे याद आ रहे थे, क्या याद आ रहे थे, पूर्ण विश्राम और पूर्ण निरोग, यानी कि मेरे को उस टाइम पे क्या याद आ रहा था, पूर्ण विश्राम, कंप्लीट रेस्ट और पूर्ण निरोग। और साथ ही यह विश्वास भी पक्का हो गया, और साथ ही साथ इनको एक विश्वास भी पक्का हो गया था कि जिस शब्द के साथ पूर्ण लग जाता है, ठीक है, एक विश्वास इनको, इनके मन में आ गया था कि जिस शब्द के साथ पूर्ण लग जाता है वह पूर्ण कैसा हो जाता है, भयावह हो जाता है। जैसे पूर्ण विश्राम करने के लिए गए, लेकिन क्या हो गया, इनके साथ साथ जो इनकी पत्नी थी उनकी भी जो दिल की धड़कन थी वो तेज हो गई। समझ में आया, यानी ये लोग आराम तो नहीं कर पाए, लेकिन इतना ज़रूर पता है कि दोनों जन अपनी बीमारी बढ़ा करके आ गए वापस, ठीक है। तो ये था आपका पाठ पूर्ण विश्राम।